यही रात अंतिम, यही रात भारी <laughs> और जनता जो प्रदेश की है, चाहे मध्य प्रदेश की हो, छत्तीसगढ़ की हो, वो आज की रात चैन से सोएगी, लेकिन जो राजनेता हैं उनकी रात बेचैनी भरी कटेगी। नमस्कार, मैं हूं अपर्णा मौजम।
नमस्कार, आपके साथ मैं हूं ललित प्रजापति। जैसे कि अपर्णा ने जिक्र कर दिया, जिन्होंने जनादेश दिया वो सुकून की नींद में रहेंगे, क्योंकि उन्हें पता है कल सुबह छह बजे से उन्हें News18 देखना है। लेकिन जिनके लिए जनादेश दिया है उनकी धड़कनें भारी हैं, लगातार जो सांसें हैं वो थम थम कर चल रही हैं, और यही वजह है कि आखिरी रात है ये, यही रात अंतिम, यही रात भारी।
और किस तरह से दावे अभी भी लगातार किए जा रहे हैं, जिनके हक में तस्वीर आई है वो कह रहे हैं तस्वीर और गुलाबी होगी और गुलजार होगा समा, लेकिन जिनके हक में तस्वीर नहीं है वो कह रहे हैं इंतजार कीजिए, कल बिल्कुल अलग तस्वीर होगी और तस्वीर में सिर्फ हम ही हम होंगे। लेकिन शिवराज सिंह चौहान कैसे गदगद हैं, जरा पहले वो सुन लीजिए।
न, उम्मीद तो पहले से ही, उम्मीद क्या विश्वास है, भारतीय जनता पार्टी भारी बहुमत से सरकार बनाने जा रही है। मोदी जी के प्रति प्रेम और विश्वास, केंद्र सरकार की योजनाएं और मध्य प्रदेश सरकार की योजनाओं का कमाल, विकास मध्य प्रदेश में जो हुआ है वो अद्भुत और अभूतपूर्व हुआ है, उसके कारण जनता का विश्वास और चारों तरफ चारों तरफ समाज के हर वर्ग से स्नेह, प्रेम और आशीर्वाद की वर्षा हुई है। लाडली बहनों ने तो आशीर्वाद दिया ही है, भांजे भांजे भी पीछे नहीं रहे। कुल मिला के समाज के हर वर्ग में भारतीय जनता पार्टी को अभूतपूर्व समर्थन मिला है और हम भारी बहुमत से यहां सरकार बनाने जा रहे हैं।
और ज्योतिरादित्य सिंधिया वो भी कॉन्फिडेंट हैं, उनका कहना है कि bjp भारी बहुमत से सरकार बनाने जा रही है।
नड्डा साहब की यात्रा बहुत एक हम सब के लिए नई ऊर्जा प्रदान करने वाली यात्रा रही। स्वयं जाके उन्होंने बेतिया पीताम्बरा मैया के यहाँ दर्शन किया, धूमावती मैया के यहाँ दर्शन उन्होंने किया सपरिवार, और आज दिल्ली के लिए प्रस्थान कर रहे हैं। मुझे पूरा विश्वास है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में, नड्डा साहब के नेतृत्व में और हमारे गृह मंत्री अमित शाह जी के नेतृत्व में मध्य प्रदेश में पूर्ण बहुमत के साथ भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी।
ज्योतिरादित्य सिंधिया को तो आपने सुन लिया, लेकिन जनता का देने साथ आ रहे हैं kamalnath, ये हम नहीं कह रहे, ये कहना है मध्य प्रदेश congress के नेताओं का, जिन्होंने बड़े-बड़े पोस्टर भी लगा दिए हैं और कह रहे हैं कि तीन तारीख को kamalnath ही प्रदेश में आएंगे। लेकिन kamalnath क्या कह रहे हैं, जरा वो भी सुन लेते हैं।
मैंने हमेशा ये कहा है, मुझे मध्य प्रदेश के मतदाताओं पर पूरा विश्वास है।
सर आप कॉन्फिडेंट हैं?
मैंने कहा मुझे मध्य प्रदेश की मतदाताओं पर पूरा विश्वास है।
सर, ये जो निर्दलीय और बागी है, इनसे भी क्या बातचीत कर रही है congress पार्टी?
देखिए, ये सब की आवश्यकता नहीं है।
सर आपने एक्स्ट्रा फोर्सेस की मांग की है। सर congress ने एक्स्ट्रा फोर्सेस की मांग की है।
ये सब अगर bjp के पास 107 सीट है तो ये क्यों ये सब नाटक कर रही है, इससे बात करो उससे बात करो।
कौन पास कौन फेल, देखिए सवाल जो आप हमारी टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं वो आप आगे भी हम पूछते रहेंगे और कौन पास होगा कौन फेल होगा वो तस्वीर भी कल आपको सुबह छह बजे से ही News18 Madhya Pradesh Chhattisgarh पर आपको देखने को मिलेगी।
तो बेहद खास मेहमान हमारे साथ जुड़ चुके हैं, चर्चा को हम आगे भी बढ़ाएंगे, आपसे तारुफ करवा देते हैं। गोविंद मालू साहब bjp से हमारे साथ जुड़े हुए हैं और लंबे अरसे से bjp का पक्ष रख रहे हैं। मालू साहब का बहुत बहुत स्वागत। अपराजिता पांडे congress की तरफ से अपराजित तर्कों के लिए आती हैं। इसके अलावा रमाकांत पटेल साहब वो हमारे साथ जुड़े हुए हैं आम आदमी पार्टी की तरफ से, और बृजमोहन अग्रवाल साहब भी नजर आ रहे हैं, तो अभी मूछों पर ताव दे रहे हैं और आगे क्या स्थितियां रहेंगी वो भी हम उनके पास आपको लिए चलेंगे। तो पहले मेरा ख्याल है अपर्णा, अब चूंकि बृजमोहन अग्रवाल साहब हैं तो पहला रिएक्शन उन्हीं का ले लिया जाए छत्तीसगढ़ के लिहाज से।
बिल्कुल बिल्कुल।
बृजमोहन अग्रवाल साहब, क्या कुछ देख पा रहे हैं छत्तीसगढ़ में?
नमस्कार।
स्थितियां कहीं कांटे की बताई जा रही हैं, कहीं कहा जा रहा है कि मुकाबला थोड़ा भारी पड़ा हुआ है।
कांटे की
जी
देखिए, कांटे की नहीं है, bjp क्लीन स्वीप कर रही है और bjp बहुमत के साथ में आएगी। जो bjp की महिलाओं के लिए मातृवंदन योजना है, जिसमें बारह हजार रुपए पर ईयर हर महीने एक हजार रुपए महिलाओं को मिलेगा और साथ में किसानों को जो अतिरिक्त पैसा है वो एक मुश्त दिया जाएगा और दो साल का बोनस भी किसानों को मिलेगा। और जो यूथ नाराज है, पीएससी का भ्रष्टाचार है, उनको नौकरी नहीं मिली, पच्चीस सौ रुपए बेरोजगारी भत्ता नहीं मिला, और डेवलपमेंट के कोई विकास के काम नहीं हुए। इन सब मामलों को लेकर bjp के पक्ष में छत्तीसगढ़ की जनता है, चाहे वो किसान हो, चाहे मजदूर हो, चाहे नौजवान हो, चाहे महिलाएं हो, आ, सभी वर्ग bjp के पक्ष में है। और इसलिए जब ईवीएम मशीन खुलेगी तो उसमें से कमल फूल कमल फूल ही निकलेगा।
जी, तो कल वोट वर्षा होने वाली है छत्तीसगढ़ bjp के लिहाज से। आएंगे आपके पास, प्लीज आप हमारे साथ बने रहिएगा। मध्य प्रदेश से भी कुछ खास मेहमान हमारे साथ जुड़े हुए हैं।
बिल्कुल अपराजिता जी, मैं आपका रुख करूंगी क्योंकि देखिए छत्तीसगढ़ में एग्जिट पोल जो बता रहे हैं वो कह रहे हैं कि bjp ने भले ही बढ़त हासिल की हो, लेकिन प्रदेश में congress की सरकार रिपीट हो रही है। इसलिए बृजमोहन जी कह रहे हैं कि नहीं नहीं, जो अब जब ईवीएम खुलेगा तो कमल खिलेगा। congress के लिए मध्य प्रदेश से अच्छी खबर नहीं आई एग्जिट पोल के लिहाज से। कल ईवीएम खुल जाएगी, उससे पहले आपका रिएक्शन क्या है? क्या आप भी कहेंगे कि नहीं ईवीएम खुलेगा तो kamalnath आएंगे?
निश्चित तौर पर देखिए, ये उत्साह और आत्मविश्वास का समय है। जिस तरीके से एकजुटता से congress पार्टी, हम सबने, kamalnath जी ने चुनाव लड़ा है, जनता के हर वर्ग ने, चाहे वो किसान हो, चाहे वो महिला हो, चाहे वो छोटे व्यापारी हो, चाहे वो नौजवान युवा हो, हर किसी ने congress के साथ अपना विश्वास दिखाया है। और kamalnath जी के विजन पे 2018 में भी congress पार्टी जीती थी और आप देखेंगे 2023 में ही में भी रीरन होगा। कल आप देखेंगे जब मतगणना होगी किस प्रकार से मध्य प्रदेश की जनता ने congress पार्टी को पूर्ण बहुमत दिया है। और विश्वास क्यों होता है
लेकिन इतना ही विश्वास था अपराजिता जी, तो फिर 24 घंटा पहले ही बैनर पोस्टर क्यों लगा दिए गए? इंतजार कर लेते जनादेश हासिल कर लेने का।
देखिए देखिए, भारतीय जनता पार्टी पहले से ही हार मान गई है। जिस प्रकार के हथकंडे अपनाए जा रहे हैं, जैसे अभी हरदा से न्यूज आई कि वहां के प्रत्याशी के बेटे की ऑनलाइन चैट्स वायरल हुई हैं कि किस प्रकार से जनादेश को बदला जाएगा, किस प्रकार से गुंडागर्दी होगी। भारतीय जनता पार्टी कभी भी जो वोटों की राजनीति है उस पर नोटों की राजनीति हावी करने का हमेशा से उनका एक वो रहा है, क्योंकि वो सत्ता के बाहर नहीं रह सकते। ये 2018 में भी आपने देखा। और congress पार्टी वो पार्टी है जो जनता को सर्वोपरि मानती है। मैंने आपको बताया ना, मध्य प्रदेश में जनमत क्यों आएगा, क्योंकि आज युवा बेरोजगार है, किसान असम्मानित है और महिलाएं असुरक्षित हैं। तो ऐसे प्रदेश में जहां हर तबका, हर वर्ग इतना व्यथित है, आक्रोशित है, तो नतीजा साफ है कि हमारा साथ, मध्य प्रदेश का साथ हमेशा kamalnath जी के विजन के साथ है, जो एक बेहतर प्रदेश होगा।
ललित, ये तो ऐसा लग रहा है कि क्वेश्चन पेपर में सवाल सेम है, लेकिन बस सब्जेक्ट के ऊपर नाम चेंज कर दिया है।
<laughs> जी जी,
वहां वो कह रहे हैं कि छत्तीसगढ़ और यहाँ ये कह रही है मध्य प्रदेश, लेकिन आरोप लगभग एक जैसे।
चलिए, हाँ हाँ हाँ,
जी
देखिए, बिल्कुल कल हम बात करेंगे और सारे उत्तर हमारे सामने होंगे जो मध्य प्रदेश की जनता ने दिए।
बृजमोहन अग्रवाल साहब, ठीक ठीक, अपराजिता जी आएंगे आपके पास। एक खास मेहमान बृजमोहन अग्रवाल साहब हमारे साथ जुड़े हुए हैं, थोड़ी मैं उनसे जरा चर्चा कर लूं।
बृजमोहन अग्रवाल साहब, बड़े कॉन्फिडेंट हैं आप और एग्जिट पोल की स्थितियां बदल भी सकती थी। अगर bjp तब से अग्रेसिव नजर आती जब से 2018 के नतीजे आए थे, लंबा वक्त तो एक साथ आने में लग गया। अग्रवाल साहब।
देखिए, आप अगर आप पिछले चुनाव के एग्जिट पोल देखेंगे तो पिछले चुनाव के एग्जिट पोल में जनता bjp की एग्जिट पोल bjp की सरकार बना रहे थे।
बिल्कुल,
मेरे पास में आंकड़े हैं।
हाँ,
टाइम्स नाउ ने बताया छियालीस सीट bjp लेगी पिछले में, एक्सिस ने बताया 26 सीट लेंगी, सी वोटर ने बताया उनचालीस सीट लेंगी, न्यू नेशन ने बताया 40 सीट लेंगी, जन की बात ने बताया चौवालीस सीट लेंगी, इंडिया टीवी ने बताया छियालीस सीट लेंगी।
ठीक। तो अग्रवाल साहब संयोग के सहारे हैं क्या? <laughs>
और आज मैं नहीं, ये पिछले चुनाव का एग्जिट पोल मैं आपको बता रहा हूं।
ठीक,
और जब पिछले चुनाव के एग्जिट पोल पूरी तरह गलत साबित हुए तो मुझे लगता है छत्तीसगढ़ के मामले में एग्जिट पोल हमेशा गलत साबित होंगे, क्योंकि छत्तीसगढ़ में लोग बोलते नहीं हैं, लोग निर्णय करते हैं, ईवीएम में बटन दबाते हैं।
हम्म हम्म
और छत्तीसगढ़ में महिलाएं तो विशेषकर से मुझे लगता है एग्जिट पोल में जो सर्वे होता है उस सर्वे में महिलाओं का मत लिया ही नहीं जाता है और महिलाएं घर में रहती हैं।
हम्म हम्म
और जो bjp ने मातृवंदन योजना लाई, पहली बार किसी पार्टी ने, किसी सरकार ने ऐसी योजना लाई जिस योजना में मध्यम तबके की महिलाओं को, शहरी महिलाओं को किसी प्रकार का फायदा होगा। और छत्तीसगढ़ में नब्बे में से इक्यावन सीटों में महिलाओं की वोटिंग ज्यादा हुई है।
फ्रीबिज को लेकर पूरे देश में, फ्री बीज को लेकर, ठीक, फ्री बीज को लेकर पूरे देश में आप बड़े मुखर रहे और रेवड़ी तक उसे कहा गया, पर यह congress पार्टी है जिसके चलते आपको भी उन्हीं ऐलानों पे उतरना पड़ा जिन्हें आप रेवड़ी कह रहे थे। अग्रवाल साहब।
देखिए, जब लोगों के जीवन स्तर को ऊंचा उठाने के लिए अगर कोई काम किया जाता है तो वो रेवड़ी नहीं होती है।
अच्छा
तो इसमें जीवन स्तर, अगर आप टीवी बांटेंगे, अगर आप स्कूटी बांटेंगे तो ये रेवड़ी होती है, परंतु महिलाओं के जीवन स्तर को ऊंचा उठाने के लिए अगर ये किया जा रहा है, अगर गैस के सिलेंडर महिलाओं को सस्ते में उपलब्ध करवाए जा रहे हैं, तो ये रेवड़ी नहीं है, ये तो उनके जीवन स्तर को ऊंचा उठाने का
जी, हाँ जी,
वही ना, वही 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 बात है बृजमोहन जी कि bjp कर रही है तो वो सशक्त करने के लिए कदम उठा रही है, <laughs> congress कर रही है या कोई और पार्टी कर रही है तो वो चुनावी रेवड़ी बांट रही है।
काम है। और जीवन स्तर को ऊंचा उठाने के लिए जी।
खैर
आ, तो मैं लगातार सर बस एक सवाल मैं आपसे, फिर मैं आपकी व्यस्तता मैं आपकी व्यस्तता जान रहा हूं, तो महंत जी आपको टक्कर दे पा रहे हैं या फिर वैसा है कि मैंने तो देखा है माहौल, सबके प्यारे मोहन भैया, बहुत सारे होर्डिंग्स मैंने देखे, ई रिक्शा में मैंने आपकी तस्वीरें देखे, क्या लग रहा है आपका प्रेडिक्शन बता दें, कल तो फिर आप हमारे साथ जुड़ेंगे।
देखिए जी। जी।
देखिए, हमारा प्रेडिक्शन, महंत जी तो चुनाव लड़ ही नहीं रहे थे और वो लड़ना भी नहीं चाहते थे। <laughs> चुनाव तो उनके पीछे और कोई लोग लड़ रहे थे जिनको जनता पसंद नहीं करती है, और इसलिए जो मेरी सीट है उस सीट पे तो कोई दुविधा है ही नहीं।
हम्म हम्म हाँ
वो पहले से ज्यादा वोट से हम जीत कर आएंगे और पूरे छत्तीसगढ़ में भी हम जीत कर आएंगे और सरकार बनाएंगे।
ठीक, चलिए चलिए चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद कीमती वक्त हमें देने के लिए। मध्य प्रदेश के खास मेहमान लगातार हमारे साथ बने हुए हैं और अब चर्चा को थोड़ा मध्य प्रदेश हम सेंट्रिक करने की कोशिश करते हैं।
चलिए, धन्यवाद, नमस्कार, नमस्कार
जी, हमारे साथ सूर्या मैथिल जी भी जुड़ चुके हैं, टीवी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं।
जी, thank you,
सूर्या जी, बहुत स्वागत है आपका।
thank you, thank you.
लेकिन सवाल मेरा यहाँ पर रमाकांत जी आपसे रहेगा। देखिए, जब चुनाव हुए ना तो ये बहुत लोगों ने माना कि कई ऐसी सीटें हैं, कई ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर त्रिकोणीय मुकाबला होगा, जहां पर कोई तीसरा फैक्टर हावी नजर आएगा, वो प्रभाव डालेगा। लेकिन जब एग्जिट पोल की तस्वीर आई तो ये दिखाई दिया कि तीसरे का तो खाता ही गुल हो गया और जहां पर ये प्रभाव की बात कही जा रही थी वहां पर गेन bjp को ही हुआ।
देखिए अपर्णा जी, वो तो असली फैसला तो कल आना है, एग्जिट पोल को आप फैसला मत माने। तो कई जगह ऐसी हैं जहां त्रिकोणीय मुकाबले में हैं हम लोग।
नहीं सर, बिल्कुल नहीं, हम बिल्कुल नहीं मान रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो कई जगह हम लोग त्रिकोणीय मुकाबले में हैं, कई जगह आमने सामने के मुकाबले में हैं, कई जगह चतुष्कोणीय मुकाबले में हैं। तो कल तो निर्णय हो ही जाएगा कि क्या होना है। और आम आदमी पार्टी की अगर हम बात करें तो हमारे लोग जो चुनाव मैदान में हैं वो चुनाव मैदान में इसलिए थोड़ी हैं कि 40 करोड़ खर्च करके 400 करोड़ बनाना है, या इसलिए भी नहीं है कि 400 करोड़ रुपए कमा के रखे हैं उसको कैसे सुरक्षित करके रखना है चुनाव जीतने के बाद में। हम लोग इसलिए तो चुनाव में है नहीं, हम लोग तो चुनाव में सिर्फ इसलिए हैं कि जनता के लिए ईमानदारी से अच्छे काम कर सके, जिसकी नकल आज बाकी की पार्टियां करने को मजबूर हो गई हैं। पहले जो लोग मुफ्त की रेवड़ी रेवड़ी चिल्लाते थे, आज उनकी मजबूरी हो गई है कि जनता के लिए उस चीज़ को सहूलियत करें। आज जो लोग महिलाओं को एक हजार रुपये मिलने का विरोध करते थे भारतीय जनता पार्टी के लोग, आज वो उसका प्रचार कर रहे हैं पूरे मध्य प्रदेश के अंदर।
ठीक,
आप देखिए कि एक हजार रुपये देने की बात कर रहे हैं।
अच्छी बात है,
तो आम आदमी पार्टी के लोग निश्चित तौर पे जो जीतेंगे वो काम करके दिखलाएंगे।
अच्छी बात है, ये आप लोग को कम से कम एक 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 वजह भी मिल गई। चलिए पटेल साहब, एक कागज बड़ा चर्चा में रहता है, केजरीवाल साहब का, सिसोदिया साहब का एक कागज बड़ा चर्चा में रहता है ना, वो यूं करके ऐसे लिख देते हैं इतनी सीट।
काम करने के लिए हम लोग राजनीति में हैं। हाँ जी,
मध्य प्रदेश के लिए कुछ प्रेडिक्शन?
देखिए, आम आदमी पार्टी छियासठ सीटों पर चुनाव लड़ी थी और ये तो आप भी जानते हैं और आपके दर्शक भी जानते हैं कि लोग जो अधिकतर वोट करते हैं वो सरकार के लिए वोट करते हैं। तो इस बात का हमें नुकसान हुआ है। अब जनता कितना जनादेश देती है, कितनी सीटों पर हमको जो है विधानसभा भेजती है, ये तो कल तय हो जाएगा।
ठीक, चलिए चलिए,
ठीक है, अब सूर्या मैथिल जी बहुत मुस्कुरा रहे हैं। सर, मैं आगे बढ़ूं उससे पहले आपका कमेंट ले लेती हूँ, क्योंकि आपकी मुस्कुराहट बता रही है कि आपके मन में बहुत कुछ है कह देने को।
हाँ तपिश एकदम बढ़ा देते हैं सूर्या मैथिल।
जी
<laughs>
धन्यवाद अपर्णा जी, और पूरे देश को और पूरे Madhya Pradesh को भारत माता की जय, वंदे मातरम। देखिए अपर्णा जी, अभी मैं आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता की बातें सुन रहा था, बहुत लंबी लंबी बोल रहे थे और बहुत लंबी छोड़ रहे थे, जिन्होंने गली गली में शराब के ठेके बना दिए हों और जिन्होंने एक ऐसा मॉडल क्रिएट किया हो जिसके अंदर दिल्ली को केवल और केवल गड्ढों का प्रदेश बना दिया हो, वो लोग यहाँ बैठकर इस प्रकार की बातें करते हैं, वो हंसी आती है। अब दूसरी बात पे मैं आ जाता हूँ कि Madhya Pradesh के अंदर जो स्थिति बाउंस बैक कर रही है वो बाउंस बैक करनी ही थी, because आप देखिए कि ये जो चुनाव था ये बहुत ही विचित्र चुनाव था। इसमें Madhya Pradesh की जनता ने पंद्रह महीने की एक सरकार देखी जिसके अंदर करप्शन का एक बहुत बड़ा गोरख धंधा शुरू हुआ।
ठीक।
आप देखिए डीजी से लेके और पीए वो डीएम तक और पियून से लेके और आपका डीजी तक सबको पैसे लेके ट्रांसफ़र किया जा रहा था, चाहे कोई किसी भी पद पे चाहे उस पर ट्रांसफ़र हो जाता था। लेकिन जिस प्रकार से कोरोना काल के अंदर Madhya Pradesh की जनता को शिवराज मामा ने संभाला और उससे पहले जब कोरोना से त्राही त्राही प्रदेश की जनता कर रही थी तो आईफा अवार्ड कराते हुए kamalnath जी की तस्वीर भी सबने देख ली। सबने ये भी देखा कि किस प्रकार से Madhya Pradesh के अंदर शिवराज मामा गली गली घूम रहे थे। उन्होंने ये भी देखा कि लाडली बहना योजना में जिस प्रकार से महिलाओं को पैसा पहुंचा, ये अपने आप में ऐतिहासिक है।
नहीं, ये बात सही है सूर्या साहब की, नहीं नहीं नहीं, ये बात सही है, ये बात सही है कि निसंदेह खुद मैंने बहुत करीब से देखा है मुख्यमंत्री को काम करते हुए जब कोरोना में लॉकडाउन की स्थितियां आ गई। पर यह बात भी सही है कि करप्शन के आरोप जो bjp की तरफ से लगे आ, आ, उन पर चार्ज लगने के साथ साथ सिर्फ आरोप नहीं होने चाहिए थे, उस पर कोई कागजी कार्रवाई हो जानी चाहिए थी, कम से कम न्याय संहिता में कुछ दर्ज होना चाहिए था। मैं आ रहा हूं, मैं सर आपके पास आ रहा हूं प्लीज। गोविंद मालू साहब बहुत देर से हमारे साथ जुड़े हुए हैं। गोविंद मालू साहब, कल के लिए सीटों का प्रोडिक्शन एक, दूसरा चेहरा क्लियर नहीं है, एन वक्त पर सारी कैंपेनिंग प्रधानमंत्री के हाथों करवानी पड़ी, तो कल अगर बंपर जीत होती है तो चेहरा कौन?
भारतीय जनता पार्टी के पास अच्छे चेहरों की कमी नहीं है।
जी जी,
कोई चेहरा ऐसा नहीं है कि जिसको पर्दे के पीछे रखा जाए और सामने न लाया जाए, जिस तरह congress में हुआ।
नहीं हम तो चाहते हैं गोविंद मालू संभाले कमान।
दस साल केंद्र में सरकार रही, दस साल, दस साल सुनिए, दस साल रही का, का, प्रदेश में सरकार, लेकिन उन चेहरों को पीछे रखा गया क्योंकि वो चेहरे की, की चमक धीमी पड़ गई थी और कहीं कालिख भी लगी थी।
ठीक,
हमारे पास तो इतना गैलेक्सी ऑफ लीडर्स है, तो इसलिए हमारे यहाँ पर कोई नेता का संकट नहीं है और सब नेता हमारे सामूहिक रूप से चुनाव मैदान में कैंपेन में थे।
हाँ।
हमारे मुख्यमंत्री जी प्रदेश के, उनकी योजनाओं को लेकर, केंद्र सरकार की योजनाओं को लेकर, मोदी जी की योजनाएं, वो तो देश के नेता हैं, पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं, पार्टी के हमारे सर्वे सर्वा हैं, लेकिन शिवराज जी के सरकार की योजनाएं, केंद्र सरकार की योजनाओं को लेकर हम जनता के बीच में गए हैं।
ठीक है सर, ठीक है, डबल इंजन की सरकार को लेकर आप जनता के बीच में गए सर, लेकिन मेरा सवाल एक एक है,
और हम इस इस बात का हमको देखिए, और और जनता जनता के बीच, जी, जनता के बीच में गए और हमें पूरा प्रतिसाद मिलेगा।
आप ही की बात को आगे बढ़ाते हुए, जी जी, आप ही की बात को आगे बढ़ाते हुए सर, कि आपकी पार्टी में गैलेक्सी ऑफ लीडर्स है, लेकिन 18 साल के बाद अगर जो यहाँ एंटी इनकम्बेंसी खड़ी हो जाती है, उसके बावजूद भी अगर शिवराज सिंह चौहान की सरकार की नीतियां या कुछ भी कह लीजिए आपकी केंद्र सरकार की नीतियां, उसके बावजूद भी अगर एग्जिट पोल की तस्वीर ऐसी ही है और एग्जैक्ट पोल भी आप मान के चल रहे हैं कि ऐसा ही होगा, तो शिवराज सिंह चौहान के नाम पर वापस सहमति देने में क्या है ऐतराज?
देखिए, आपने जहां एंटी इनकम्बेंसी की बात की, भारतीय जनता पार्टी ने इस शब्द को, इस परिभाषा को, इसको डिक्शनरी से निकालकर नया शब्द प्रो इनकम्बेंसी के रूप में प्रतिस्थापित किया।
ठीक है सर, प्रो इनकम्बेंसी का चेहरा तो शिवराज सिंह चौहान है ना प्रदेश के अंदर,
2013 का चुनाव परिणाम देखिए, और इस बार इस बार इस बार सुनिए, इस बार सुनिए, पिछली बार 109 थी, इस बार हम 150 से ज़्यादा सीटें जीतकर ये प्रो इनकम्बेंसी साबित करेंगे। और जहां तक चेहरा तो हमारा शिवराज जी और मोदी जी के कामों को लेकर हम जनता के बीच में गए, बाकी फैसला तो हमारा विधायक दल करता ही है।
लेकिन मोदी जी प्रदेश चलाने नहीं आएंगे ना, शिवराज सिंह चौहान ही क्यों नहीं?
देखिए, ये ये केंद्र सरकार, हमारे हमारा जो पार्टी का फोरम है वो सब तय करता है, विधायक दल तय करता है, और हमेशा ही तय होता है, विधायक दल तय करता है नेता कौन होगा।
ठीक, हाँ हाँ, नहीं पिछले बार दरअसल नारा था ना, माफ करो महाराज हमारे नेता शिवराज, इस वजह से आपकी गैलेक्सी में से हम उस ध्रुव तारे की तस्वीर चाह रहे थे।
उसके लिए ऐसा थोड़ी कि ऊपर से कोई चिट्ठी आई और हो जाता है, विधायक दल का नेता का चयन होता है, उसमें होगा। दे, देखिए, माफ करो kamalnath, हमारी पार्टी भारतीय जनता पार्टी,
मालू साहब <laughs> ठीक ठीक, आ रहे हैं, आ रहे हैं।
अपराजिता जी,
एक अपराजिता जी बहुत देर से कुछ कहना चाह रही है, मुस्कान भी उनके चेहरे पर। अपराजिता जी प्लीज।
देखिए, बहुत हास्यास्पद है जब मालू जी कहते हैं कि galaxy of stars, galaxy of नेता है इनके पास, फिर भी केंद्रीय नेतृत्व को बुलाना पड़ा Madhya Pradesh में, सात सांसदों को उतारना पड़ा Madhya Pradesh में, Madhya Pradesh के नेता कम पड़ गए थे।
वो भी तो गैलेक्सी ऑफ लीडर्स में आता है, गैलेक्सी ऑफ लीडर्स में आता है मैडम।
मैंने आपको बहुत धैर्य से सुना मालू जी, कल धैर्य से जनता को भी सुन लीजिएगा, आज आप मुझे सुन लीजिए।
नहीं नहीं सुन रहे हैं, लेकिन गैलेक्सी ऑफ लीडर्स का जवाब दे रहा हूं।
आपके पास Madhya Pradesh में नेतृत्व नहीं था।
ठीक है प्लीज। हाँ
बहुत सही आपने मालू जी से पूछा, बिना दूल्हे की बारात, अरे ये तो बता नहीं पा रहे कि कौन मुख्यमंत्री है।
कोई बिना दूल्हे की बारात नहीं थी।
ऐसा कौन सा चुनाव होता है जिसमें आपने इतने सालों के मुख्यमंत्री की इतनी छवि धूमिल कर दी भारतीय जनता पार्टी स्वयं ने कि उनको मुख्यमंत्री फेस कहने से आप डर रहे हैं।
देखिए, कोई धूमिल नहीं की, ये तो आपको धूल में धूल में मिला देगी। ये जो छवि है आपको धूल में मिलाएगी।
क्यों शिवराज सिंह जी को आप Madhya Pradesh का मुख्यमंत्री कहने से डर रहे हैं?
देखना आप कल आप परिणाम आएंगे, ये जो हमारे मुख्यमंत्री जी की छवि है आपको धूल में मिला देगी।
इतना बौखलाइए मत, इतना बौखलाइए मत मालू जी, डिबेट की मर्यादा रखिए, सुन लीजिए, फिर आपका भी वक्त आएगा, आप भी उसका जवाब दे दीजिएगा।
देखिए देखिए सुनिए, ये धूमिल नहीं हुई है, ये आपको कल धूल चटाएगी।
दो हजार बीस, दो सुनिए, 222 महीनों में 225 घोटाले, 250 घोटाले एक प्रदेश में हो गया।
एक भी सिद्ध नहीं कर पाए, एक भी सिद्ध नहीं कर पाए।
ईश्वर के नाम पर घोटाला हो गया, महाकाल लोक घोटाला हो गया, नर्मदा रेत घोटाला हो गया, ई टेंडरिंग स्कैम, व्यापम, डंपर कांड, ये सबसे भ्रष्ट, सबसे करप्ट सरकार मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान जी और भारतीय जनता पार्टी ने चलाई है।
ये आपकी किताबों में लिखे हैं, जनता के मस्तक पे नहीं लिखे हैं, जनता के जहन में नहीं है ये। आप एक भी प्रमाण सिद्ध नहीं कर पाए। और हमने हमने देखिए, ये करप्शन की बात आप 2003 के बाद जब सरकार आई तब से कर रहे हैं।
किस मुंह से यहाँ पर आकर आप जनता का वोट मांगते हैं?
आपने तो नोट
चंद
नहीं,
गिनने की
घंटे बचे
ठीक है,
मशीन तक का
हैं, मेरा
दोनों
विज्ञापन दिया,
विनम्र
मेहमान अगर एक ही वक्त में
क्या हुआ?
निवेदन है, हाथ
बोलेंगे तो किसी की
जनता ने आपको
जोड़कर
बात क्लियर नहीं होगी।
करारी
माफी मांग लीजिए मध्य
चलिए, हाँ
करारा तमाचा मारा।
प्रदेश की जनता से।
चलिए भाई, हाँ हाँ, घंटी
जनता
सुनिए,
बजते
के मुख पर
आपको
जा रही है, घंटी बजते जा रही
तमाचा कल
कहना चाहिए
है।
जब पड़ेगा तब आपको समझ
कि जब मेरे
रमाकांत पटेल
में
जब
साहब 30 सेकंड में
आएगा कौन सा
मेरा वक्त आया तो
आपका एक कमेंट, फिर मुझे
चेहरा अच्छा है,
भारतीय जनता
सूर्या सर के पास जाना है।
कौन सा चेहरा
पार्टी की बौखलाहट देखिए
रमाकांत पटेल साहब, नहीं
कलुषित है।
कि मालू जी तुरंत
प्लीज, मालू साहब, अपराजिता जी, अरे
हाँ जी, हाँ जी,
बोलने लगे, मालू जी तुरंत
फिर अभी तो चर्चा करनी लंबा,
मुझे समय दीजिए प्लीज।
जब मैंने
अभी तो दौर लंबा चलेगा, प्लीज। रमाकांत पटेल साहब बहुत शॉर्ट में।
तथ्यात्मक बात नहीं कर पाए, अब
कल कल
देखिए
मेरा वक्त
कल
मैं
आया बोलने का तो विचलित होकर
देखिए, कल देखिए,
प्लीज थोड़ा सा शांत
डर कर
आपका,
कराइए, प्लीज
आप मेरी आवाज को दबाने के लिए, सत्य को दबाने के
आपने तो भ्रष्टाचार को हमेशा ही
थोड़ा सा शांत
लिए
विकास को नहीं रखा।
कराइए प्लीज,
चाहे आप वाणी ऊंची आवाज में कर
आपके तो नाम में ही
प्लीज।
ले, ये गलत बात है,
एसएसआर है।
चलिए, नहीं नहीं, अब अब वक्त
ये गलत बात
देखिए अपर्णा
की कमी है पटेल
है आपकी।
जी, अपर्णा जी,
साहब, सॉरी। हाँ
हाँ जी रमाकांत जी बोलिए।
मैं तो, मैं तो थोड़ी देर पहले भारतीय जनता पार्टी के माननीय प्रवक्ता जी को सुन रहा था। इन्होंने कहा कि दिल्ली में शराब घोटाला, शराब जगह जगह पे, और इन्होंने कहा कि सड़कों में गड्ढे जगह जगह पे। मैं आपको दो चीजें बतला देता हूं, जरा स्टूडियो से बाहर निकल के किसी गांव में जाइए, गांव में जाएंगे साहब तो पैकारियां खुली मिलेंगी आपको, हर जगह पे सफेद का पौवा, लाल का पौवा खुलेआम मिल रहा है, पैकारियां खुली मिलेगी। एक 10 साल का, 8 साल का बच्चा भी जाता है वहां से शराब
अरे
नहीं ठीक है,
लेने के लिए आ जाता है।
घोटाला तो नहीं हुआ ना,
अरे मुझे
मैं ये बतला रहा हूं, ये घोटाला नहीं है, क्या बात कर रहे हैं।
जेल में गए, जेल में
मुझे बिल्कुल नहीं नहीं प्लीज प्लीज मैं
और मध्य प्रदेश के माननीय
भ्रष्टाचार के
रोक रहा हूं आपको। देखिए राजनीतिक
मुख्यमंत्री जी,
खिलाफ जो आए थे,
विश्लेषक हैं, बहुत शांति से आप सभी को सुन रहे हैं, please.
मध्य, मैं आपके सवाल का भी जवाब दे दूंगा मालू साहब,
भ्रष्टाचार के
Surya sir final comment,
Madhya प्रदेश के
खिलाफ जो आए थे
madam
माननीय
देखिए
मैदान में,
please,
मुख्यमंत्री जी।
देखिए देखिए देखिए, अभी अभी जिस प्रकार से congress के और आम आदमी पार्टी के जो प्रवक्ता हैं वो अपना आपा खो रहे हैं, ये आपा अपना खोना बचा के रखिए, ये रिंदन पिंदन बचा के रखिए, कल सुबह से आपको शुरू करना है, तो अभी अपनी एनर्जी बचा के रखिए।
Malu sir please, अरे गंभीर डिबेटर थे आप, प्लीज। हाँ
और दूसरी चीज, अभी जो कह रहे थे ना कि मैं निकलता हूं तो मुझे इतने गड्ढे मिलते हैं, अरे भैया किस प्रदेश की बात कर रहे हो? मध्य प्रदेश में तो इस वक्त साढ़े तीन लाख किलोमीटर से ज़्यादा सड़कें बन चुकी हैं।
ठीक
प्रदेश के अंदर जहां तीस हज़ार का तीस हज़ार करोड़ का बजट था, साढ़े तीन लाख करोड़ से ज़्यादा का बजट है। आज हर गल, हर ग्राम पंचायत जो है वो वाईफाई से जुड़ी हुई है, हर जगह पर नल से जल पहुंच रहा है, हर जगह बिजली पहुंची हुई है।
ठीक सर, मैं हाँ हाँ सूर्या जी जी सूर्या मैथिल साहब, मैं आपको रोकना चाह रहा हूं, आप लगातार हमारे साथ बने रहेंगे।
कौन से प्रदेश की बात कर रहे हो आप?
बाकी तीनों मेहमानों का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ इस खास चर्चा में जुड़ने के लिए। वक्त की थोड़ी कमी बेशी हो जाती है कभी कभी।
बिल्कुल, और आगे बात होगी छत्तीसगढ़ की सियासी हवा आज किस तरह और किस तरफ बह रही है। रुक रहे एक छोटे से ब्रेक में, जल्द लौटते हैं।